इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा एक और किस्म का डेटा होता है जिसको हम time series data कहते हैं, और time series data बहुत आसान है समझना, मैं भी आपको दिखाता हूँ। चलिए स्क्रीन पे आते हैं। यहाँ पे मैंने आपको बोला कि आपने अपना वेट जो है वो मेजर करना है, ठीक है, वेट मेजर करना है। आप बोलते हैं जी मेरा वेट है 50 किलो, मैं कहता हूँ अच्छा आज 50 किलो है और आज डेट है जी हमारे पास 21 नवंबर, ठीक है। मैं आपको कहता हूँ 22 को भी करना है, 23 को भी, 24 को भी, 25 को भी, और पूरा साल के लिए आपने अपना वेट मेजर करना है। सो ये एक चीज़ जो वेट है आप किलोग्राम के अंदर जो मेजर कर रहे हैं over the time, over the time, यानी कि जिसमें दिन भी आ सकते हैं, आप हर घंटे बाद भी इसे मेजर कर सकते हैं, इट्स अप टू यू, हर सेकंड बाद भी, लेकिन हमने यहाँ पे दिन का इंटरवल रख लिया। ओवर द कॉन्टिन्यूस टाइम जब आप किसी एक क्वांटिटी को मेजर करके जो डेटा आपके पास आता है उसी को हम टाइम सीरीज का डेटा बोलते हैं। तो इसकी डेफिनेशन ये है कि द डेटा पॉइंट्स कलेक्टेड, अच्छा कलेक्टेड का मतलब आप खुद नोट कर रहे हैं, या अगर मशीन कर रही है उसे बोलेंगे रिकॉर्डेड। जैसे आपकी स्मार्ट वॉचेज आपके साथ लगी हुई है ना, ये रोजाना का डेटा आपको कैलकुलेट करके देती हैं, ये टाइम सीरीज का डेटा है, ठीक है। At regular time interval, regular time interval, जो रेगुलर टाइम इंटरवल यानी कि अगर दिन का वक्फा आपने डाला है तो दिन का ही होना चाहिए, ठीक है, उसको हम बोलते हैं टाइम सीरीज का डेटा, ठीक है। और इसमें आप डिफरेंट किस्म का डेटा लेके आ सकते हैं। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं डेली स्टॉक मार्केट का डेटा, स्टॉक मार्केट का जो डेटा है, स्टॉक मार्केट का डेटा। सेकंड आपके पास एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, ये जो आप रेनफॉल मेजर करते हैं, मंथली रेनफॉल, यानी कि महीनों में जो रेनफॉल मेजर करते हैं वो इसके अंदर आ जाएंगी। फिर इसके अलावा आप जो टेम्परेचर मेजर करते हैं एवरी डे टेम्परेचर, ठीक है, मतलब ये कि डेटा कोई भी हो जो नंबर्स के अंदर हो जिसे हम मेजर कर सकें और वो एक टाइम के स्पैन के ऊपर बार बार उसको मेजर किया हो, यानी कि एक ही चीज़ बार बार मेजर हो with an interval of time. वो डे भी हो सकता है, वो सेकंड भी हो सकते हैं, वो मिनट्स भी हो सकते हैं, वो आपके आवर्स भी हो सकते हैं, वो आपके डेज भी हो सकते हैं, वो आपके वीक्स भी हो सकते हैं, वो आपके मंथ्स भी हो सकते हैं, वो आपके ईयर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। सो ये आपका जो टाइम का स्केल है, जिस तरीके से हम टाइम को देखते हैं उस पर जो डेटा हम लेके आते हैं उसको बोलते हैं टाइम सीरीज का डेटा। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि टाइम सीरीज का डेटा क्या होता है। बड़ा आसान है समझना।